नमस्कार दोस्तों, मैं Mahavir Prasad VMR Bharat TV से और आज हम पहुँचे हैं नीमच की ग्राम पंचायत धनेरिया कला में। और धनेरिया कला में यहाँ पर आने के बाद जो सरपंच के उम्मीदवार हैं वो हमारे बीच में हैं नंद किशोर जी। बात करेंगे कौन से चुनावी मुद्दों को लेकर वो जनता से मिल रहे हैं और इससे पहले उन्होंने राजनीति में कब शुरुआत की। तो सर, पहले तो आपका स्वागत है।
नमस्कार साहब, आप पधारे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो हमारी जो समस्या है उनको आप जनता तक पहुंचाओ, इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ कि आप पधारे मेरे घर।
नंद किशोर जी, बात करें पहले तो आपके परिवार की, या इस आपके परिवार में इससे पहले कोई राजनीति में?
जी हाँ जी, हमारा परिवार आज से नहीं, सन साठ से ही हमारा परिवार सक्रिय है और राजनीतिक में रहे हैं परिवार में। पहले भी मेरे परिवार के सरपंच रहे हैं और मेरे बड़े पिताजी सरपंच रहे हैं, मेरे दादाजी सरपंच रहे हैं इस गांव में, और मेरे और जो हमारे और भी घनिष्ठ हैं वो भी रहे हैं इसी को।
नंद किशोर जी, अब आप चुनाव मैदान में हो, कमर कस रखी है, पंचायती राज चुनावों का बिगुल बज चुका है।
जी।
ऐसे में अब आप घर घर जा रहे हो, डोर टू डोर जा रहे हो, जनसंपर्क किया जा रहा है। अगर धनेरिया कला की ग्राम पंचायत आपको सरपंच बनाती है तो सबसे पहले प्रायोरिटी कौन सी रहेगी, इस जो सबसे बड़ी समस्या है?
देखो, सबसे मेन समस्या जो है आज गांव से भी ज़्यादा जो हमसे नई जो कॉलोनियाँ जुड़ी हुई है, द्वारकापुरी, शक्तिनगर, गोकुलधाम, विस्तार, जायसवाल कॉलोनी, राम अवतार कॉलोनी, जो भी हमसे कॉलोनियाँ जुड़ी उनमें कोई सुविधा नहीं है।
हम्म,
और जो भी दो सरपंच रह चुके हैं हमारे यहाँ के, उनने पहले वालों ने भी कुछ नहीं किया, बस वादे किए और कहा कि ये कर देंगे।
हम्म,
फिर अभी जो वर्तमान में सरपंच है उन्होंने भी वहाँ की कोई समस्या उनकी हल नहीं करी, तो जनता में बहुत आक्रोश है। मुख्य समस्या वहाँ की नाली की और सड़क की है।
अच्छा।
आज अगर बारिश होती है तो कल बच्चे घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं, क्योंकि कच्ची रोड है, बिल्कुल खेतों की ज़मीन पे वो जो कॉलोनियाँ बनी हुई है।
हम्म, हम्म,
अब रोड नहीं है तो स्वाभाविक है कीचड़ होगा और जनता निकलेगी कैसे।
निकलेगी नहीं।
मुख्य समस्या वहाँ नाली की और सड़क की है, जो हमारी पहली प्राथमिकता रहेगी कि हम उस पर काम करें।
क्या कारण रहा कि नंद किशोर जी की हर बार चुनाव होते हैं, चुनावी के समय बड़े बड़े वादे किए जाते हैं, चुनावी वादे भी किए जाते हैं, लेकिन जीत के बाद वो जनता के बीच में नहीं आते या फिर वो उन विकास के कामों में रुचि नहीं दिखाते, क्या कारण है?
ये अपनी अपनी सोच है, क्या मालूम ऐसा क्या सोच है लोगों की कि भाई जो भी सरपंच बना है वादे तो करते हैं पर हम ऐसा नहीं करेंगे। हम आठ साल से कंटिन्यू कॉलोनियों में जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, आज उसी का समर्थन हमें जनता दे भी रही है और मिल भी रहा है और पूरा प्यार दे रही है मुझे। और मुझे पूरा विश्वास है, मैं पहले इससे पहले वाला चुनाव भी मैं लड़ा था, मैं कुछ मतों से सेकंड नंबर पे रहा था, मैं हार गया था।
हम्म,
उसमें जनता ने फिर भी मुझे बहुत प्यार दिया। मैं उसका आभारी हूँ जनता का आज भी कि मुझे इतना सम्मान दिया कि मैं सेकंड नंबर पे रहा था।
नंदकिशोर जी, अगर धनेरिया कला की ग्राम पंचायत की जनता इस बार आप पर को यहाँ से सरताज बनाती है, सरपंच यहाँ से सरताज बनाती है, सरपंच बनाती है, तो क्या केंद्र सरकार, राज्य सरकार की जो बड़ी बड़ी योजनाएं आती है, जो पंचायत समिति में ही दफन हो जाती है, यहाँ तक नहीं आती, आम लोगों तक नहीं पहुँचती, क्या वो योजनाएं आम घरों तक पहुँचाओगे?
बिल्कुल, जो आज जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार जितनी पंचायत को सुविधा दे रही है, राशि दे रही है, अगर आप उसका सही तरीके से जो जनता के बीच में ले जाएंगे तो बहुत सी योजनाएं हैं जो जनता को फ़ायदा मिले। मुख्य फ़ायदा जनता को आवास की योजना सरकार दे रही है, जिनके पास आवास नहीं उनको आवास दे सकते हैं अपन, जो पेंशन चालू करवा सकते हैं जो सरकार दे रही है। कोई सरपंच जो भी बनेगा उसके घर से नहीं देगा, सरकार की योजना है।
सही है।
बस ये लो, ये योजना सरपंच नहीं दे पा रहा है लोगों को।
हाँ, सरकार की योजना है, बजट है सरकार,
आज हम गांव में वहाँ जा रहे हैं फील्ड में तो लोग ये हमारे पास यही सुविधा नहीं है, राशन कार्ड तक लोगों के पास नहीं है। अगर पंचायत के जो सदस्य हैं गांव के, वो अगर पंचायत के राशन कार्ड नहीं बनवा सकते तो फिर ये तो बहुत बड़ी बात है कि आपने उनने काम नहीं किया।
बड़ी बात है, क्योंकि एक तरफ तो भारत डिजिटल इंडिया में प्रवेश कर रहा है और दूसरी तरफ आज देखें तो लोग आज भी बिल्कुल वंचित हैं।
बिल्कुल वंचित है साहब, और लोगों ने ये शिकायत भी है और बहुत ज़्यादा शिकायत है कि भाई हमारे पास मूल जो सरकार की योजना न्यूज़ देखते हैं, टीवी देखते हैं तो बोले ये योजना है, ये कर रही है सरकार, और यहाँ जाओ तो बोले कुछ भी नहीं है।
हाँ।
तो ये क्यों, ये दोहरी नीति क्यों है? हम चाहते हैं कि ऐसी दोहरी नीति ना हो और सबको सरकारी योजनाओं का लाभ मिले। और इसके लिए हमने सोचा है कि हर रविवार को जो कॉलोनियों में है, सभी सर्विस वाले हैं, जो काम वाले हैं, तो वो नहीं आ सकते, तो हमने एक सोच रखा है कि हम हर रविवार को एक बैठक रखेंगे पंचायत में कि आओ अपने सुझाव दो और किसके क्या समस्या है वो हमें यहाँ बताओ, तो हम उसका समाधान करेंगे।
एक और सवाल है कि जैसे आप गाँवों में जाते हो, बुजुर्गों से भी मिलते हो, तो सीनियर सिटीजन को एक बड़ी दिक्कत रहती है कि वो कागज़ों के अभाव के चलते उन्हें योजनाओं का पता नहीं चलता या फिर वो योजनाओं से वंचित रह जाते हैं। ऐसे भी आपको बुजुर्ग मिले होंगे जो समस्या आपको बताई होगी?
बिल, बिल्कुल मिले हैं, बिल्कुल मिले हैं। मुख्य समस्या ये है कि हम आधार कार्ड बनवाने कहाँ जावें, तो हमारी यही प्राथमिकता है कि ये आधार कार्ड, राशन कार्ड, जो भी समस्या है हम कोशिश करके जिला कलेक्टर महोदय से मिलके कि हमारे पंचायत में ये सुविधा हो जाए कि आधार कार्ड यहीं बने, तो लोगों जनता को कि भाई अपने को पंचायत में ही जाना है, वहीं हमारा सेंटर हो गया, वहीं हमें ये चीज़ हो गई, तो वो उसी का वहीं समाधान हो जाए। हमारी यही प्राथमिकता रहेगी।
शिक्षा के सत्र की बात करें तो शिक्षा का सत्र यहाँ किस तरह का है?
शिक्षा का क्षेत्र अच्छा है गांव में इसी, और कॉलोनियों में तो ऑलरेडी यहाँ से भी अच्छा है, पर जो सुविधा मिलनी चाहिए वो सुविधा नहीं मिल पा रही है, उसके लिए हम प्रयास करेंगे।
युवा अपने युवा वर्ग की बात करेंगे, युवा वर्ग जो नशे की गर्त में जा रहा है या फिर अपराध की श्रेणियों में जा रहा है, पुलिस प्रशासन भी कार्रवाई करता है, लेकिन फिर भी युवा वर्ग नशे की ओर करेंगे। युवा वर्ग जो नशे की गर्त में जा रहा है या फिर अपराध की श्रेणियों में जा रहा है, पुलिस प्रशासन भी कार्रवाई करता है, लेकिन फिर भी युवा वर्ग नशे की ओर, युवाओं के लिए क्या संदेश रहेगा?
उसकी मुख्य समस्या युवाओं के लिए यही समस्या है कि उनके पास रोज़गार नहीं है। तो हम कोशिश करेंगे पंचायत के माध्यम से सरकार की जितनी भी योजना है उससे जोड़ें और उनको रोज़गार देने की हम पूरी कोशिश करेंगे ताकि उनको रोज़गार मिले।
हम पूरे नीमच पंचायत समिति पे पूरे ग्राम पंचायतों में जा रहे हैं तो बहुत सी जगह बिल्कुल निरक्षर सरपंच भी मिलते हैं। तो आप बताइए कि सरपंच को कहाँ तक पढ़ा होना चाहिए, उसे कितना अनुभव होना चाहिए?
सरकार सरपंच को बहुत ज़्यादा लेवल तक एक्टिव रहना चाहिए, क्योंकि उस पर पूरे गांव का भार है। आज पूरे गांव के उन पे जवाबदारी रहती है। अगर आप सरकार की योजना ही नहीं ला पाओगे, आप उनकी जानकारी नहीं हो, तो फिर जनता को कैसे योजना दोगे आप? आपका ये जानकारियाँ निकालना और जानकारियाँ जनता तक पहुँचाना ये बहुत बड़ा एक संघर्ष है और ये इसमें हम पूरे कोशिश करेंगे पूरे खरे उतरें।
धनेरिया कला की ग्राम पंचायत को क्या कहना चाहोगे? चुनाव चिन्ह भाई बता दीजिए।
धनेरिया कला की पंचायत को, जनता को मैं हाथ जोड़ के यही निवेदन करना चाहता हूँ कि पहले भी मुझे अच्छा सहयोग दिया, अच्छा प्यार दिया, इस बार भी थोड़ा सा और अच्छा से मेहनत करके मुझे जिताएं तो मैं ताकि सब पूरी गांव पंचायत की सेवा कर सकूं और मेरी तरफ से तन मन धन से हर चीज़ से मैं हर पल जो भी समस्या होगी मैं उसका निराकरण करूंगा।
चुनाव चिन्ह आपका।
चुनाव चिन्ह चश्मे का निशान है, एक नंबर पे, पहले ही नंबर पे मेरे निशान।
तो ये थे यहाँ से नंद किशोर जी। इनका कहना है कि अगर धनेरिया कला ग्राम पंचायत की जनता हमें यहाँ से सरपंच बनाती है तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार की जो बड़ी बड़ी योजनाएं आती है वो योजनाएं आम घर तक पहुंचाई जाएगी। मैं महावीर प्रसाद, मेरे साथ कैमरा पर्सन मदन, देखते रहिए VMR Bharat TV.